हेलो गाइस, मैं Firoz Darwish, स्वागत है आप सबका आज के इस ब्लॉग में।
दोस्तों आज के इस vlog में मैं आपको लेकर चलने वाला हूं ram jhula की ओर, जो rishikesh में ही है।
उम्मीद है आज का ये vlog आपके लिए इंटरेस्टेड होगा। बने रहिए वीडियो के लास्ट तक। और अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं, वीडियो को पहली बार देख रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए ऐसे ही व्लॉग्स बनाता रहता हूँ। मैं हूँ अभी rishikesh में THDC संस्थान के एक रूम में। यहाँ से ram jhula लगभग 10 किलोमीटर पे है। वो गाड़ी हमारी खड़ी है जिससे हमें ram jhula घूमने जाना है। तो फाइनली मैं गाड़ी में बैठ गया हूँ। ram jhula और नीलकंठ मंदिर दोनों का ही रूट सेम है।
मेरे लोकेशन से ram jhula 10 किलोमीटर पे है। अगर आप भी ram jhula घूमना चाहते हैं तो haridwar स्टेशन से 30 किलोमीटर का डिस्टेंस है। आप वहां से कोई भी बस पकड़कर यहां आ सकते हैं।
तो फाइनली मैं ram jhula पहुंच गया हूं। अब यहां से मुझे पैदल ही जाना पड़ेगा। ये है ram jhula के आसपास का मार्केट। यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा भीड़ है। यहाँ से नदी की ओर जाने का एक रास्ता है। इस रास्ते से फ़िलहाल मैं नीचे उतर रहा हूँ। देखते हैं यहाँ पे क्या है। नदी के किनारे बहुत से लोग बैठे हैं। कुछ लोग यहाँ पे नहा भी रहे हैं और कुछ लोग यहाँ से बैठ के नदी की गहराई नाप रहे हैं। मैं फ़िलहाल नदी में नहाने वाला नहीं हूँ।
नदी के किनारे बहुत से लोग बैठ के टाइम पास कर रहे हैं और कुछ लोग यहाँ पे नदी के किनारे बहुत सी चीज़ें बिक रही है, उसको खरीद के खा रहे हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे कितना खूबसूरत नज़ारा है। अगर आप फ़ोटो खींचने के शौकीन हैं तो आपके लिए ये जगह बेस्ट है। तो हम आ गए हैं rishikesh के ram jhula के पास और मेरे साथ है,
मेरा नाम अभिषेक शास्त्री है और मैं इनके साथ, और ये हमारे साथ अमर सिंह जी है और साथ में ये आप कौन है भैया? आप जाइए यहाँ से। ये अंगद जी है और बस ये अंगद।
अब हम यहाँ से चलते हैं ram jhula की ओर। ये ram jhula के आसपास का मार्केट है। आप देख सकते हैं कितना शानदार मार्केट है, काफ़ी भव्य मार्केट है। इस मार्केट में वो हर चीज़ें मिल रही हैं जो आप खरीद सकते हैं। यहाँ से कुछ दूरी पैदल चलने के बाद ram jhula में एंट्री करने का यही रास्ता है। यहाँ से आप देख सकते हैं सारे लोग ram jhula की ओर जा रहे हैं। चलिए मैं भी अब ram jhula की ओर चलता हूँ। यही वो पुल है जिसको ram jhula बोला जाता है। इस पे लोड ज़्यादा होने की वजह से ये स्प्रिंग की तरह ऊपर नीचे होता है और इस पुल के नीचे गंगा नदी बह रही है। lakshman jhula और ram jhula दोनों ही आसपास में है, तो कभी भी आप rishikesh आएँ तो आप ram jhula lakshman jhula दोनों ही घूम सकते हैं। फिलहाल lakshman jhula बंद हो चुका है।
तो हम लोगों ने आज ram jhula को घूम लिया है। अब हम घर के तरफ प्रस्थान करेंगे। अगर आप भी कभी haridwar आएँ तो ram jhula, lakshman jhula और नीलकंठ मंदिर ज़रूर घूमें। आज का ये vlog अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलिए। मिलता हूँ फिर एक नए vlog के साथ। अभी के लिए जय हिंद।